Hello everyone, welcome back to your channel Knowledge with CK. Start करते हैं आज का टॉपिक। क्या है आज का टॉपिक? आज का टॉपिक है आपका यूनिफिकेशन ऑफ Italy. चलिए शुरू करते हैं यूनिफिकेशन ऑफ Italy. सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि इटली की मैप के हिसाब से कंडीशन क्या है, यानी कि इसकी सिचुएशन क्या है, उसके अड़ोसी पड़ोसी कौन है, ठीक है। कल ही हमारा इस बारे में डिस्कस हुआ था। इटली से जस्ट ऊपर आप देख रहे हैं जर्मनी है, जिसका यूनिफिकेशन लगभग इटली के साथ साथ ही हुआ है और इन दोनों के बीच में एक डील भी हुई थी सर्दीनिया को लेकर, ठीक। उसके बाद यहाँ पर ऑस्ट्रिया है, इस साइड में आपका फ्रांस है, ये आपकी इटली आप देख ही रहे हो, ये इटली, ठीक है। इसके अड़ोसी पड़ोसी हमने देख लिए, ये जर्मनी, ये ऑस्ट्रिया, ये स्विट्ज़रलैंड, ये फ्रांस, ठीक। तो ऑब्वियस है कि और ये स्पेन। तो कहीं ना कहीं जब देश यूनाइट होगा तो अड़ोसी पड़ोसी का कोई सहयोग होगा या फिर कोई विरोध होगा, दोनों में से कोई एक चीज़ तो होनी है। तो यही हम लोग पढ़ेंगे। देख लेते हैं इटली का यूनिफिकेशन कितने स्टेप में हुआ और क्या-क्या ज़रूरी है यहाँ पर। देखिए, the process of unification of Italy was the work of three main leaders. तीन मेन लीडर्स जो हैं उनके नाम आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। एक है गैरीबाल्डी का, एक है कावूर का और एक है विक्टर इमैनुअल का। इसके अलावा भी एक दो नाम और होंगे, ये नहीं है कि बस इन्हीं के सहयोग से हो गया। कोई भी देश दो तीन जनों के सहयोग से तो यूनाइट होने से रहा, बहुत ज़्यादा मात्रा में लोगों का कंट्रीब्यूशन होता है। आगे हम कार्बोनरी के बारे में पढ़ेंगे, हम रेड टेपिज्म के बारे में पढ़ेंगे और मेजनी के बारे में भी पढ़ेंगे। लेकिन जो मेन थ्री लीडर्स हैं उनके बारे में आपको बता रही हूँ कि ये तीन जो है मेन लीडर हैं इटली को यूनाइट करने के लिए। आगे चलते हैं। Italy was divided Italy was divided into seven state in which Sardinia Piedmont was only the region ruled by Italian princely house. ये जो सेवन स्टेट थे इटली के, उनमें से एकमात्र सर्दीनिया और पिडमांट ही ऐसी जगह थी जो इटालियन प्रिंस जो है उनके द्वारा इसको जो रूल किया जा रहा था। बाकी सारा किसके कंट्रोल में था? नेपोलियन के कंट्रोल में था। तो देखा जाए तो नेपोलियन का बहुत बड़ा योगदान रहेगा इस देश में नेशनलिटी की फीलिंग लाने में, यानी कि लोगों को ये लगेगा कि यार जब एक बाहर वाला यानी कि फ्रांसीसी नेपोलियन वो आकर हमारे देश को एक साथ चला सकता है तो हम इटली के लोग अपने आप एक साथ नहीं चल सकते क्या? कोई दूसरा जब हमें टेक ओवर करके चला सकता है, एक साथ यूनाइट करके चल सकता है, तो हम लोग खुद भी तो ये काम कर सकते हैं। तो एक तरह से नेपोलियन को यहाँ पे नेशनलिज्म का फादर भी कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं की वजह से लोगों के अंदर ये फीलिंग आई है। आगे बढ़ते हैं, थर्ड पॉइंट देखिए क्या कह रहा है।
The northern region was ruled by Austrian Habsburg dynasty, the central was ruled by pope and southern region was ruled by Bourbon kings. जो आपका इटली का मैप है उसको आप अगर देख रहे हैं तो आप ये देखेंगे कि उसका जो नॉर्थ रीजन है वहाँ पे तो एक तरह से ऑस्ट्रियन हब्सबर्ग मतलब ऑस्ट्रिया का समझ लो उनके अंडर में चल रहा था। बीच वाला पार्ट जो था वो किसके अंडर में था? पॉप्स के अंडर में था। पॉप के बारे में हम लोग कल बात कर चुके हैं। और जो साउथ रीजन था वो किसके बारे आ, किसके अंडर में था? बार्बन किंग जो है उनके अंडर में ये आ, जो रूल हो रहा था, साउथ वाला पोर्शन है। फोर्थ पॉइंट देखिए, फोर्थ पॉइंट क्या कहता है? फोर्थ पॉइंट ये कहता है कि the unification of Italy started with the secret societies formed by Mazzini. लो भाई नाम भी आ गया मेजनी का। मेजनी एक इंटेलेक्चुअल है, वो कोई फाइटर वाइटर नहीं है, मतलब एक बुद्धिजीवी इंसान है जिसने लोगों को जगाने का काम किया, जिसने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया था यंग इटली करके, है ना, यंग इटली करके। वो ऑर्गेनाइजेशन जो बना था 1831 में बना था। और इस ऑर्गेनाइजेशन ने जो यंग जनरेशन है उनके दिल में ये फीलिंग डाली थी नेशनलिज्म वाली, और ये फीलिंग डाली कि हम इटालियंस ही क्यों नहीं मिलकर इटली को यूनाइट करने का काम करें। तो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है मेजनी का लोगों के दिमाग में नेशनलिटी की फीलिंग डालने के लिए। ठीक, आगे चलते हैं हम लोग। <clears throat> Cavour, Cavour was the tactful diplomacy with France, defeated the Austrians and freed the northern Italy. North Italy को जो यूनाइट करने का आप श्रेय देते हैं वो कावूर को देते हैं, और इसके पीछे इन्होंने डिप्लोमेसी जो थी फ्रांस के साथ उस इसको शामिल करके इन्होंने नॉर्थ इटली को करने यूनाइट करने का काम किया था। आगे हम देखेंगे कि किस तरह से कावूर ने ये काम किया था। अभी आप सिर्फ पॉइंट में इसको पढ़ रहे हैं। अ, कहने का मतलब ये है कि अगर आपसे शॉर्ट में पूछा जाए कि यूनिफिकेशन ऑफ इटली को समझाइए तो आप इन सेवन पॉइंट्स में यूनिफिकेशन ऑफ इटली को लिख सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट चलिए आप नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है? Garibaldi with the armed volunteer called red shirt, जो लाल कुर्ती गैंग जिसकी मैं बात कर रही हूँ, उनके, उनको इसने डिफीट किया और बार्बन किंग्स जो स्पेन के थे उनसे इन्होंने जो सिसिली द्वीप और नेपल्स है उसको आज़ाद कराया था गैरीबाल्डी ने। और बाद में इसने ये चीज़ हैंड ओवर कर दी थी किसको? विक्टर इमैनुअल का, जो कि इटली का किंग होना था। ठीक, फिर देखिए विक्टर इमैनुअल जिसके बारे में बात हो रही है कि उनका क्या योगदान है, उनका क्या योगदान है तो देखिए Victor Emmanuel the second defeated the popes of France and freeing the southern region and completing the unification of Italy. He was proclaimed the emperor of united Italy. और बाद में राजा कौन बन गया भाई? तो विक्टर इमैनुअल ही बन गया। तो कुल मिला के मेजर तो थ्री स्टेप है जिसमें आपका इटली यूनाइट होना है। टोटल सेवन स्टेट है, इनमें से ये जो सेवन स्टेट है वो थ्री स्टेप में आपके क्या हो जाएंगे, यूनाइट हो जाएंगे। ठीक है, अब देख लीजिए ऑब्स्टिकल्स क्या क्या है इसमें।
यूनिफिकेशन ऑफ Italy में आपके ऑब्स्टिकल्स यानी कि बाधाएँ क्या क्या आएँगी, प्रॉब्लम क्या क्या थी, क्यों यूनाइट नहीं हो रहा था, उसकी बात बता रहा है। ये बता रहा है कि dominance of foreign reactions in Italy, जो बाहर वालों का जो एक होता है ना कि जैसा कल हमने पढ़ा था कि बाहर वालों का इंटरफेरेंस कुछ ज़्यादा ही था, बिल्कुल वही यहाँ पे भी था कि इटली में जो विदेशी प्रभुत्व था वो कुछ ज़्यादा था। मैंने आपसे पहले ही कहा कि इटली फ्रांस के नेपोलियन के अंडर में था, तो ऑब्वियस है कि बाहर का प्रभुत्व उसमें कुछ ज़्यादा ही होना है। It was divided in three political units. मैं आपको बता चुकी हूँ एक तरह से थ्री स्टेप में ही ये यूनाइट होगा और थ्री पॉलिटिकल यूनिट्स के पास ही है। ऊपर वाला जो नॉर्थ रीजन है वो ऑस्ट्रियंस के पास है। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रिया को एक मत कीजिएगा प्लीज़। बीच वाला रीजन जो है वो पॉप के पास है, ऑस्ट्रिया, पॉप और बॉर्बन किंग जो कहाँ के थे, स्पेन के थे। तो थ्री अलग अलग पॉलिटिकल पावर्स थे। ऑब्वियस है जब थ्री अलग अलग पावर है तो वो तो ये सोचेंगे नहीं कि हम लोग क्या हो जाए, एक हो जाए और एक देश बना लें। तो ये भी एक बेसिक रीज़न रहा था कि इटली यूनाइट नहीं हो पा रही थी। फिर आगे चलते हैं, आगे क्या कह रहा है, Pope wanted to hold his region over Rome. Rome पर पॉप अपना अधिकार छोड़ना नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि रोम उनके अंडर में ही रहे। Italy had not developed national consciousness, मतलब जो देशभक्ति की भावना होती है, राष्ट्रीयता की जो फीलिंग होती है, वो फीलिंग अभी तक जो है इटालियंस पब्लिक में नहीं थी। इटालियंस में अभी तक ये फीलिंग आई नहीं थी। After Napoleon decline the nobility and feudal lords wanted to restore feudalism. जब एक तरह से ये कहा जाए कि इसका डेक्लाइन हो गया नेपोलियन का, तो उसके बाद जो जागीरदार लोग थे, सामंतवादी और कुलीन वर्ग जो था, नेपोलियन के पतन के बाद उन्होंने अपनी वापस जो जागीरदारी प्रथा होती है उसी को चालू रखना आ, सही समझा। क्योंकि दिखती बात है अगर देश यूनाइट होगा और एक देश बन जाएगा तो जो जागीरदार लोग जो होते हैं उनको मौका नहीं मिलेगा राज करने का। जब देश बनेगा, जैसे भारत एक देश बन चुका है, तो एक देश बनने के बाद ऑब्वियस है कि जागीरदार, ठाकुर, ये जो लोग हैं इनका पावर जो है वो कम हो गया, अदरवाइज इनका पावर रहता, ऑब्वियस है। अब भी देख लीजिए कि इसके फेवरेबल कंडीशंस क्या थी, फेवरेबल एलिमेंट्स कौन कौन थे। कार्बोनेरी, थोड़ा स्पेलिंग में मिस्टेक हो गई है, कार्बोनेरी, यंग इटली मैं आपको बता चुकी हूँ जो मेजिनी ने बनाई थी, कावूर का कंट्रीब्यूशन, गैरीबाल्डी और नेपोलियन और विक्टर इमैनुअल, ये कुछ लोग हैं जो फेवरेबल एलिमेंट्स रहे हैं यूनिफिकेशन ऑफ इटली में। ये आपका इटली का मैप है, देखिए कि किस तरह से यूनाइट हो रहा है। मैंने आपसे कहा, ये देखिए सरदीनिया, यहाँ के जो जो विक्टर इमैनुअल है वो यहीं के थे।
इन्होंने, उनके दिमाग में ये भावना जागी थी कि क्यों ना मैं इटली को पूरा ही क्या कर दूँ, यूनाइट करने का काम करूँ, इटली को एक करने का काम करूँ, और जैसे फ्रांस का नेपोलियन मेरी इटली पे राज कर रहा है, बिल्कुल यही चीज़ हम इटालियंस भी कर सकते हैं, इटली पे राज करने का काम कर सकते हैं। तो ये जो ऊपर वाला पोर्शन नॉर्थ वाला आप देख रहे हैं, ये पोर्शन किसके पास था? ऑस्ट्रियंस के पास था। ये ऊपर वाले इन पोर्शन की बात कर रही हूँ। वेनेशिया आपने नाम कल जब आपने यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी पढ़ा तो उसमें आपने देखा था कि 1866 में एक बैटल हुई थी ऑस्ट्रिया और पर्सिया के बीच में, जिसमें पर्सिया को हेल्प किया था किसने? सर्दीनिया ने। और सर्दीनिया को उसने प्रॉमिस किया था कि बैटल के बाद क्या करूँगा मैं, वेनेशिया आपको दे दूँगा। तो उन्होंने वेनेशिया बाद में इटली को दे दिया था, यानी कि सर्दीनिया को दे दिया था। तो पहला स्टेप तो यहाँ कंप्लीट होगा आपका। सेकंड स्टेप यहाँ कंप्लीट होगा, सिसली और नेपल्स। ये जो सिसली और नेपल्स है इनके बीच में आपका ये सेकंड स्टेप जो है वो कंप्लीट होगा। और थर्ड स्टेप कहाँ कंप्लीट होगा आपका? रोम वाला, ये वाला एरिया जो है ये थर्ड स्टेप में कंप्लीट होगा। ये कुछ जगह ऐसी हैं जो आ, ये परमा, होडेना, टस्कनी, बोलगेमा, ये अपने आप मर्ज हो जाएँगे। किसकी वजह से? जन विद्रोह की वजह से। ये जो कुछ एक प्लेस है ये अपने आप ही कहेंगे कि भाई हमें तो क्या करना है, इटली में शामिल होना है। तो यहाँ किसी तरह का दबाव नहीं डालना पड़ता। दबाव तीन ही जगह डालना पड़ रहा है, एक यहाँ पर, एक ये इस एरिए में और एक आपके ऊपर वाला एरिया में। ये एरिया अपने आप ही यूनाइट हो जाएँगे इटली के साथ। यहाँ किसी तरह का लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। जब ये एरिया इनके अंडर में आ जाएगा, सर्दिनिया के एरिया अंडर में, नॉर्थ वाला जो एरिया है, ये नॉर्थ वाला वेनेशिया वाला जो एरिया है, जब ये सर्दिनिया के पास आ जाएगा अपने आप, तो ये लोग भी क्या करेंगे, अपने आप को इटली में शामिल कर देंगे। बोलेंगे कि हम लोग को तो इटली में रहना है, फ्रांस में शामिल नहीं रहना है, और ये अपने आप इटली के पास आ जाएगा। फिर किया जाएगा इसको शामिल, ठीक है। और लास्ट में आपका कौन सा शामिल होगा? रोम शामिल होगा। टोटल थ्री स्टेप है। किसका कहाँ कंट्रीब्यूशन जा रहा है, देखो ये तो अपने आप हो रहे हैं, इनको तो करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, ठीक है। ये तो कार्बोनरी के टाइम में हो जाएगा। इसके पीछे किसका कंट्रीब्यूशन जाएगा? कावूर का कंट्रीब्यूशन जाएगा। इसके पीछे किसका कंट्रीब्यूशन जाएगा? गैरीबाल्डी का जाएगा। ये गैरीबाल्डी, ये कावूर, ठीक है, और ये विक्टर इमैनुअल खुद। यहाँ पे कौन आएगा? कावूर आएगा, जो ऑस्ट्रिया से बैटल में पर्सिया को सपोर्ट करेगा, और वेनेशिया वाला जो पोर्शन है वो सर्दिनिया में मिल जाएगा। कार्बोनेरी का सहयोग यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। तो ये कुछ नाम है जो आपको याद रखने हैं, और ये आपका एक तरह से इटली का यूनिफिकेशन जो है यहाँ पर आपका कंप्लीट होता है। इससे ज़्यादा इटली के यूनिफिकेशन में कुछ है नहीं। Thank you. अच्छे से देखेंगे बार बार इस वीडियो को तो आपको समझ में आ जाएगा। Have a wonderful time ahead.